हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अक्षय, आप सभी को स्वागत करता हूं Pragati in Life में। दोस्तों ALP TECHNICIAN का जो एग्जाम हुआ था 2019 में, दोस्तों ये पेपर है 8/2/2019 का। तो दोस्तों ये जो ALP TECHNICIAN का जो वैकेंसी आई है, तो दोस्तों ये प्रीवियस ईयर का पेपर है। आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट लगाइए, प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, ये पार्ट थर्ड है जिसमें कि 40 क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं, नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों ये छोटा सा चैनल है Pragati in Life, आप लोग सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो 41 क्वेश्चन है दोस्तों कि एक निश्चित कूट भाषा में प्लस को माइनस प्रतिनिधित्व करता है, यानी प्लस को माइनस लिखा गया है और दोस्तों भागा को प्लस लिखा गया है, माइनस को भागा लिखा गया है और गुणा को माइनस लिखा गया है। तो आप लोगों को ये हल करना है, तो आप लोग हल कीजिएगा तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर 4 12, इसका ऑप्शन नंबर 4 आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि यदि बिक्री मूल्य दोगुना हो जाए तो उस पर लाभ 4 गुना हो जाता है, तो लाभ की गणना करें। दोस्तों ये मैथ से क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा कितना, 50%। कितना आएगा दोस्तों, अगर विक्रय मूल्य दोगुना हो जाए जाता है तो उस पर लाभ 4 गुना हो जाता है, तो लाभ की गणना करना है, तो इसका ऑप्शन नंबर 1 सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एक तार को उसकी लंबाई से 4 गुना तक खींचा जाता है, तो खींचे हुए तार का प्रतिरोध उसके मूल प्रतिरोध का कितना गुना हो जाएगा। तो ये आर स्क्वायर हो जाता है दोस्तों, तो ये कितना हो जाएगा, ये 16 गुना हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 है कि 100 लीटर के एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात 3:2 है, यदि उस अनुपात को 1:2 करना हो तो कितना पानी डालना होगा। तो दोस्तों ये मिल्क और वाटर का अनुपात दिया गया 3:2 दिया गया है, और यदि इसको अनुपात कितना बनाना है, 1:2 बनाना है, कितना, 1:2 बनाना है, तो कितना पानी मिलाया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 2, 80 लीटर। क्या होगा, 80 लीटर। आप लोग बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 है। तो दिया गया है दोस्तों छंद का संबंध दोहा से है, तो वाक्य का संबंध किससे है। तो दोस्तों छंद का संबंध दोहा से है, तो वाक्य का संबंध पैराग्राफ से है। क्या है, पैराग्राफ से। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 46 है फोर्टी सिक्स है कि क्यू कुलम्ब के आवेश को 12.5 वोल्ट पर प्रवाहित करने में यदि 625 जूल का कार्य होता है तो क्यू का मान ज्ञात करें। तो दोस्तों क्यू का मान यानी आवेश ज्ञात करना है तो इसका कितना आएगा 50 एम्पियर। चलिए अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 47 यदि एक आयत की लंबाई में 80 प्रतिशत, लंबाई में 80 प्रतिशत और चौड़ाई में 20 प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। तो दोस्तों ये ऐसे बनाते हैं जैसे कि आयत की लंबाई में 80 प्रतिशत की वृद्धि यानी 80 हो गया और प्लस चौड़ाई में 20 प्रतिशत की वृद्धि प्लस 80 इंटू बीस बाटा हंड्रेड, इसको हल कीजिएगा तो आएगा 116 परसेंट। कितना आएगा? 116 परसेंट आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 48 है। खाली स्थान सर्कल एक सब स्पष्ट चक्र है, यदि दो गियर, दो गियर को ऐसे लिया जा सकता है जैसे कोई रोलिंग सिलेंडर बिना घर्षण के घूमता है, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड पिच, ये आएगा पिच। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। तो दिया गया है दोस्तों कि प्रश्न है कि हेल्थ क्लब को शीला को कितना भुगतान करना है। कथन में दिया गया है कि हेल्थ क्लब पिछले महीने में कम किए गए प्रति एक किलोग्राम वजन के लिए एक हज़ार रुपये की छूट प्रदान करता है। दूसरा दिया गया है छूट से पहले हेल्थ क्लब की फीस दस हज़ार रुपये है, शीला का वजन पिछले महीने पचहत्तर किलो था। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर टू, न तो एक और न ही दो पर्याप्त है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है को उन शब्द को चुने जो दूसरों से भिन्न है। दोस्तों बैलगाड़ी, ट्रैक्टर, कार और बस, तो दोस्तों ये तीन सेम है और ये बैलगाड़ी जो है दोस्तों अलग है, ये भिन्न है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है कि ए और बी एक बिंदु से साइकिल चलाना शुरू करता है। ए आठ किलोमीटर पश्चिम की ओर साइकिल चलाता है, फिर दूसरी ओर दाईं ओर मुड़ जाता है, फिर सात किलोमीटर चलता है। तो आप लोग हल कीजिएगा तो इसका करेक्ट आंसर आएगा चार किलोमीटर पश्चिम की ओर। कितना? पश्चिम की ओर चार किलोमीटर। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू। तो दिया गया है दोस्तों कि विद the people पुस्तक किसने लिखी? कहते हैं विद the people पुस्तक किसने लिखी? तो इसका करेक्ट आंसर है ननिन पा, पालकीवाला। विद the people पुस्तक किसने लिखी दोस्तों? ननिन पालकीवाला। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है कि बयालीस, चौंसठ और अस्सी का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा? दोस्तों बयालीस, चौंसठ और अस्सी का लघुत्तम समापवर्तक क्या, एलसीएम क्या होगा?
तो इसका करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों छः हज़ार सात सौ बीस, बयालीस, चौंसठ और अस्सी का आप लोग एलसीएम निकालिएगा तो इसका आएगा छः हज़ार सात सौ बीस, ऑप्शन नंबर टू। चलिए अगला क्वेश्चन है, यदि आज सोमवार है तो पैंसठ दिन के बाद कौन सा दिन होगा? तो दोस्तों आज सोमवार है तो पैंसठ दिन के बाद कौन सा दिन होगा? तो पैंसठ में सात से भाग कीजिए तो इसका शेष कितना आएगा, शेषफल कितना आएगा, दो आएगा। ये नौ बार में कर जाए तिरसठ में यानी दो आएगा, तो यानी दो आएगा तो सोमवार में दो प्लस जोड़ दो यानी मंगलवार बुधवार, इसका करेक्ट आंसर आएगा बुधवार, ऑप्शन नंबर टू। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, ये दिया गया है दोस्तों, आप लोग ऐसे हल कीजिएगा तो इसका मान क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है, खाली स्थान वक्र एक यौगिक वक्र है जिसमें दो वक्र होते हैं जो स्पर्श रेखा के एक बिंदु पर जुड़ते हैं और एक समान स्पर्श रेखा को एक ही तरफ स्थित होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या गया, द्विज्या होगी, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है, निम्नलिखित में से किसे दिसंबर 2018 में भारतीय रिजर्व बैंक के 25वें गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया था? तो ये शशिकांत दास को, जो दोस्तों 2018 में भारतीय गवर्नर के रिजर्व बैंक के जो कि 25वें गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया शशिकांत दास को। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 59 है, ये, ये जो है ग्राफ दिया गया है दोस्तों, आप लोग हल कीजिएगा। स्टॉक बी से सस्ता था, यानी ऑप्शन नंबर ए है two point five zero percent. चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है कि निम्नलिखित में से कौन सा बेस यूनिट है? तो दोस्तों बेस यूनिट कौन सा है, कैंडला है। दोस्तों ये ट्वेंटी क्वेश्चन है, आप लोगों का ये वीडियो कैसा लगा, ये छोटा सा चैनल आप लोग सपोर्ट कीजिए दोस्तों, ज़्यादा से वीडियो को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।